Hello friends, मैं हूं मनीष। कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी प्रॉब्लम के बारे में, जिनके बारे में लोगों ने काफ़ी जो है मैसेज भी किए थे और फ़ोन कॉल्स भी किए हुए थे। वो प्रॉब्लम दरअसल जो हमारी अगरबत्तियाँ होती हैं, आप जैसा कि देख रहे हो अगरबत्ती मैं रखा हुआ हूँ सामने। इसमें आप एक चीज़ देखेंगे कि इसका जो साइजेस है, मतलब पीछे का जो हिस्सा होता है वो काफ़ी अप डाउन हो जाता है। मतलब कोई कोई स्टिक जो है आगे रहेगा, कोई पीछे रहेगा, मतलब एक प्रॉपर जो साइज़ में नहीं रहता, बराबर साइज़ में ये नहीं रहता। तो ये दरअसल मेरे मशीन में भी ये प्रॉब्लम आने लग गई थी। तो आपको मैं बताऊंगा कि इसका सबसे बड़ा कारण क्या होता है, किसके कारण से ये ऐसा होता है और इसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। और ये वीडियो आप पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा। और ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि इससे जो है हमारी अगरबत्ती की क्वालिटी के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। और परफ्यूमिंग करने के बाद ये बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है, मतलब क्वालिटी आपकी पूरी ख़त्म हो जाती है। तो इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है ये इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिए। सबसे पहले जो है हम इस बॉकेट को पूरा खोलेंगे। बॉकेट खोलने के बाद सबसे पहले हमें आ, कुछ कुछ चीज़ें जो हैं उसे चेक करनी है। जैसा कि ये कटर है, अब इस कटर में आपको देखना है कि जो मैग्नेट लगे होते हैं वो कहीं आपका ख़राब तो नहीं हो गए या फिर और कुछ इसमें जो है प्रॉब्लम्स आते हैं उनके बारे में भी बताऊंगा। उसके बाद आप अपना पिस्टन का जो लाइनर होता है उसे आप देख लीजिए कि उनमें प्रेशर प्रॉपर आ रहा है कि नहीं। अगर प्रेशर प्रॉपर नहीं रहेगा तो इस टाइप की जो है प्रॉब्लम आती है, उसमें भी ये प्रॉब्लम जो है आती है। उसके बाद आप देखेंगे कि आपका रॉड जो है वो सही है कि नहीं, और जो प्रेशर बोल्ट है, मतलब जैसा आपका पिस्टन जो है ख़राब हो जाएगा, अगर ये बोल्ट जो है आपका पूरा खुल चुका है तो आप ध्यान देंगे कि आपका जो प्रेशर है वो धीरे धीरे कम होते चले जाता है। तो इसको भी आप ध्यान रखिए, इनके कारण से भी इस टाइप की जो है प्रॉब्लम इसमें होती है। तो मेरे में वैसे प्रेशर सही है, प्रेशर भी सही है मेरा, और ये रॉड वगैरह प्रॉपर जो है सही है। हमने इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब उसके बाद आपको जो ये कटर का जो साइजेस होता है उसको आपको पूरा साफ़ कर लेना है। ये भी अच्छे से साफ़ हो चुका है। अब इसके बाद मैं इसमें एक प्रॉब्लम आपको बताता हूँ। जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा कटोरा, और इसका ख़राब होने का प्रॉब्लम जो है आप देखेंगे कि जो साइजेस होते हैं इनके, तो जहाँ से ये राउंड घूमता है, मतलब जो हमारा जो है कटर जो है राउंड करता है, तो बीच में इसके नीचे में जो है गैपेज बन जाते हैं, मतलब घिसने के बाद इसमें जो है जगह जो है बन जाता है। आप देखेंगे कि कभी कभी आपका जो प्रीमिक्स है वो किनारे किनारे चिपका होता है। अगर ऐसा अगर होने लग जाए तो आप भी समझ जाइए कि आपका जो है कटोरा भी धीरे धीरे ख़राब होने लग गया है। आप देखेंगे कि किस किनारे में जो है प्रीमिक्स पाउडर चिपक जाता है, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। इनके वजह से भी ये प्रॉब्लम्स होती है। और ज़्यादातर जो अगरबत्ती की डिफेक्टनेस होती है वो यहीं से होती है। आपका कटर प्रॉब्लम होता है, या फिर आपका कटोरा ख़राब होता है, या फिर आपका पिस्टन का प्रेशर नहीं होता। अगर ये तीन चार चीज़ आप सही कर लो तो आपकी मशीन जो है कभी प्रॉब्लम नहीं करेगी और प्रोडक्शन बिल्कुल बढ़ेगा। इसमें दोनों वाशर जो है डाल दिया हूँ इसमें। और जो है इसमें स्लिप होने का कारण ये था कि जो हमारी लॉक लॉक जो होती है, तो इसके लॉक में आप देखेंगे कि एक छोटा सा जो है कटिंग का साइज़ इसमें बना हुआ है, किनारे में आप देखेंगे तो ये साइजेस क्या होता है, चलते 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 इनका साइज़ जो है छोटा होने लगता है। और यही जो चीज़ है वो हमारे कटर को लॉक करती है। मतलब आप देखेंगे कि ये आपके जो आपका जो सॉफ्ट नीचे से आया हुआ है, उस सॉफ्ट में एक किनारे के हिस्से में आप देखेंगे कि एक कटिंग जो है बना हुआ है और वो कटिंग जो है इस लॉक में जाके फंसता है। तो इनका जो है तो इसका जो है लॉक जो है ढीला हो गया था, तो हम एक पुराना जो है और रखे हैं, इनको हम डाल के देखेंगे। और डालने के बाद कैसे डालना है आप देखिए इसको। जैसे आप देखेंगे कि ये जो है हमारा कटिंग का साइज़ इसमें बना होता है, इसी में जो है ये कटर जो है लॉक होता है। और उसके बाद जो कटिंग का साइज़ होता है, मतलब पीछे के हिस्से में, उसमें आपको इसे बैठाना है। और उसके बाद देखिए ये पूरा जो पहले से ज़्यादा था वो कम हो चुका है, अब लॉक हो चुका है हमारा। और इसमें देखिए आप, ये जो है पहले लगा हुआ था, इसमें देखिए आप, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा हिल रहा है, इनकी वजह से जो है प्रॉब्लम आ रही थी इसमें। और इसमें जो है बहुत कम हो रहा है, मतलब आ, इतना जो है होना ही चाहिए और इतना काफ़ी है। इसमें जो है प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो जाएगा।
और उसके बाद जो है इसको सेटिंग कैसे करना है वो मैं बताता हूँ, आप इसे ध्यान से देखिए। बहुत लोगों का क्या होता है, चलते चलते जो है जो साइजेस होते हैं वो आगे पीछे हो जाते हैं, और आगे पीछे आपको नहीं करना है, एक जो सही पोजीशन है उसी में आपको सेटिंग करना है, तो ही आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो आप ध्यान से देखिए, जैसा कि ये हिस्सा देख रहे हैं, आपको इसे सीधे पोजीशन में आपको रख लेना है, एक सीधा पोजीशन आप में होना चाहिए ये। और उसके बाद जो आपका कटर है ये, इसको आपको नब्बे डिग्री के एवरेज में रखना होगा। मतलब आप देखेंगे कि यहाँ से ये सीधा और फिर ये ऐसा आपको एल टाइप का ये बनना चाहिए। तो इस टाइप से आपको उसके बाद आपको इसमें जो है लॉक लगा देनी है। ये लॉक लगाने के बाद आपको जो है वाइसर डाल के टाइट कर लेनी है। इसमें आपको रॉड जो है लॉक कर लेना है, इसको भी लॉक करने के बाद ये बोल्ट आपको टाइट कर लेनी है। इसको प्रॉपर आपको अच्छे से टाइट करना है, ये कभी भी आपको नॉर्मल टाइट नहीं करना है, अच्छे से आपको इसे टाइट करके रखिए, क्योंकि ये बहुत जल्दी जो है ढीला हो जाता है, और ढीला अगर होगा तो आपका जो है कटर का जो सेटिंग होगा वो गड़बड़ हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि ये पूरा बराबर साइज़ में है, यहाँ से आपको ऐसे प्रॉपर जो है सेटिंग कर लेनी है। और उसके बाद आप देखिए कि इसमें जो प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो गई है। मतलब जो पहले था वो स्लिप होता था, ऑटोमेटिक ये घूमने लगता था, लेकिन अब जो है ये लॉक हो चुका है पूरा। जैसा कि आप देख रहे हैं ये पूरा लॉक हो चुका है। इसमें थोड़ा सा हम इसे चला के देखते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि अगरबत्ती बिजनेस से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी। तो मिलते हैं अगले कुछ नए प्रॉब्लम के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।